नमस्कार। तो हम बात कर रहे थे विभिन्न राशियों में विभिन्न ग्रह क्या-क्या परिणाम देंगे। तो इस वीडियो में बात करेंगे जब बुध की राशि मिथुन में केतु आते हैं तो केतु मिथुन राशि में क्या परिणाम आप लोगों को देंगे। तो आपकी कुंडली में किसी भी भाव में हो सकता है मिथुन राशि के केतु हों, तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये प्लेसमेंट आपको अपने लगन चार्ट में चेक करना है। तो देखिए, मिथुन राशि मिथुन राशि कालपुरुष की कुंडली में तीसरे भाव की राशि है और ये सूचना और बुद्धि को दिखाती है। बुध ग्रह जो है बुद्धि का कारक है और वाणी का कारक है। तो जो तीसरा भाव है वो कम्युनिकेशन का है, वो बातचीत का है और वो पड़ोसियों का, रिश्तेदारों का भी है। और इस भाव में, इस राशि में केतु का आना, ये द्विस्वभाव राशि है। तो केतु है वो बिल्कुल ब्लाइंड है, वो सिर्फ शरीर है उसके पास और उसके पास जो सिर है वो नहीं है, यानी उसके पास बुद्धि नहीं है। तो बुद्धि यहाँ पर इस राशि में है, यानी इसका जो स्वामी है वो बुद्धि का प्रतीक है, वो ज्ञान का प्रतीक है, वो कौशल को दिखाता है। तो कहीं ना कहीं इस प्रकार का जो जातक होगा वो हमेशा दोहरी मानसिकता का होगा। उसको ये नहीं पता होगा कि सही क्या है, गलत क्या है, या उसको क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए। इसी प्रकार से ऐसे जातक हमेशा एक अनिश्चितता से जीवन में घिरे हुए रहेंगे। वो किसी भी ढंग से, किसी भी प्रकार से किसी एक सटीक निर्णय पर नहीं पहुंच पाएंगे। इसी प्रकार से मन में इनको थोड़ा सा भय रहेगा। दूसरों से जब ये बात करेंगे तो इनको अंदर ही अंदर संकोच सा उत्पन्न होगा और इनका जो आत्मविश्वास है वो इनमें नहीं रहेगा। इसी प्रकार से जीवन को ये बहुत ज़्यादा स्वतंत्र होकर जीना चाहेंगे, ये प्रतिबंधों में कभी भी जीवन यापन नहीं कर पाएंगे। इसी प्रकार से ऐसे जातकों में हालांकि बुद्धि बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ये अपने विचारों के अस्थिरता और अपने स्वभाव की अनिश्चितता की वजह से उस बुद्धि का ठीक से उपयोग नहीं कर पाते हैं। इसी तरह से ये चिड़चिड़े होते हैं और केतु इनको बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े बनाता है। और ये स्वभाव से देखा जाए तो बिल्कुल सरल स्वभाव के आप लोगों को लगेंगे, लेकिन इनमें ईगो बहुत ज़्यादा होगा। इस प्रकार के जातक जो कुछ भी करना चाहेंगे ये पूरी तरह से स्वतंत्र होकर करना चाहेंगे। अगर इनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिए जाएं या इनको किसी भी तरीके से रोका जाए या कोई भी ऑब्लिगेशन हो तो ये ठीक प्रकार से काम नहीं कर पाते, क्योंकि ऑलरेडी ये अंदर ही अंदर आ, कुछ ऐसे विचारों से घिरे रहते हैं जहाँ पर इनके मन में थोड़ा भय सा रहता है, इनमें संकोच बहुत ज़्यादा रहता है। ऐसे जातक कई बार क्रोधी स्वभाव के होंगे और वो संबंधों को लेकर अगर देखा जाए, परस्पर संबंधों में ये काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील होंगे। संबंधों में जो कुछ समस्याएं आती हैं उनके प्रति बहुत ज़्यादा इनके मन में संवेदना होगी और इनके अपने परिवार वालों से, पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से संबंध ठीक नहीं होंगे।
ऐसे जातकों को जीवन में हमेशा असंतोष का सामना करना पड़ता है। इनके मन में असंतोष हमेशा वो रहेगा। इनके विचार थोड़े डगमगाते हुए से रहते हैं, कोई स्थिर विचार इनके नहीं रहते, तो कई बार इनको निर्णय करने में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। जो बुध का यहाँ पर प्रभाव है, बुध का जो बुद्धि या इंटेलिजेंस हम कह सकते हैं, तो वो इनको पूरी तरह से काम नहीं आएगा ऐसे में। तो इस प्रकार से ये लोग हमेशा हमेशा के लिए संशय में बने रहेंगे और ये अपनी चतुराई को, अपनी बुद्धिमत्ता को भुनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा संघर्ष अपने जीवन में करेंगे। इसी तरह से इनको कुछ गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स हो सकती हैं अगर हेल्थ के हिसाब से देखा जाए, और ये काफ़ी ज़्यादा चिंता से घिरे रहेंगे। ये कहीं ना कहीं संशय, संशय जिसको हम डाउट भी बोल सकते हैं, उससे घिरे रहेंगे। तो इनकी कोई एक क्लियर हम बोल सकते हैं कि कुछ क्लियर बात इनके मन में नहीं होगी किसी विषय को लेकर, एक किसी मुख्य मुद्दे को लेकर इनके विचार स्पष्ट नहीं होंगे, दोहरी प्रकृति के विचार होंगे। तो इसी वजह से ये संशय का शिकार होते हैं, ये तय नहीं कर पाते कि क्या सही है और क्या गलत है। इसी तरह से मिथुन राशि में केतु हैं तो यहाँ पर निश्चित ही ये भी कहा जा सकता है ये जातकों के पास बहुत बड़ी मात्रा में गुप्त जानकारी या रहस्यमयी जानकारी हो सकती है, लेकिन ये जानकारी का ये सही प्रकार से सही तरीके से उपयोग कर पाने में हमेशा हमेशा के लिए असमर्थ होंगे। तो फिलहाल अगर आपका मिथुन राशि में केतु बैठा है आपके चार्ट में, तो वो नीच का भी हो जाएगा और आपको कुछ इस प्रकार के रिजल्ट जो मैंने इस वीडियो में बताए हैं वो देखने को मिल सकते हैं। अब अलग-अलग हाउस में इसके जो रिजल्ट हैं अलग-अलग हो सकते हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपने चार्ट में चेक कर लीजिए कि इस प्रकार के जो गुण हैं या जो बातें हैं आपके लिए कितनी सटीक साबित हो रही हैं। तो फिलहाल ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।